जेडीयू पार्टी की तरफ से आज एक बड़े कार्यक्रम का आयोजन किया गया। हजारों की संख्या में दलित शामिल हुए। भीम संवाद का दरअसल आयोजन किया गया था और इसके पूरे कर्ता धर्ता मंत्री अशोक चौधरी थे। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार मुख्य अतिथि के रूप में आए। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार इतनी भारी तादाद को देखकर बेहद ही ज्यादा खुश हो गए और उन्होंने कहा कि कल जब दिल्ली वालों ने कार्यक्रम का आयोजन किया था तो मुश्किल से 100-200 लोग आए थे, लेकिन हमारे कार्यक्रम में इतने सारे लोग आए हैं, हम सबकी बातों को सुनेंगे। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने तो ये भी कह दिया कि यहाँ जो लोग अपनी चिट्ठी लेकर आए हैं, जो पत्र लेकर आए हैं, एक आदमी जाकर सारे पत्र को ले आओ, हम तमाम लोगों की बातों को सुनेंगे। लेकिन इस कार्यक्रम के आयोजन के बाद बीजेपी मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और जेडीयू पार्टी पर एक बड़ा आरोप लगा रही है। बीजेपी का ये कहना है कि जितने भी लोगों को बुलाया गया था, दरअसल वो तमाम लोगों को बेवकूफ बनाया गया है। दरअसल ये तमाम बातें बीजेपी के पूर्व डेप्यूटी सीएम और राज्यसभा सांसद सुशील मोदी का कहना है। सुशील मोदी ने कहा कि जितने भी लोगों को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की पार्टी जेडीयू और मंत्री अशोक चौधरी ने बुलाया था, दरअसल उन सभी लोगों को इसलिए बुलाया गया था कि उनका वेतन में बढ़ोतरी की जाएगी, उनके वेतन को बढ़ाया जाएगा, लेकिन ऐसा कुछ किया नहीं गया। इसी का अंजाम ये हुआ कि उस सम्मेलन में, उस कार्यक्रम में कई सारे ऐसे लोग भी निकलकर सामने आए जो मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के खिलाफ नारेबाजी करते नजर आए। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार मुर्दाबाद, ऐसे भी नारे लगे हैं। ये तमाम बातें सुशील मोदी का कहना है। सुशील मोदी आगे कहते हैं कि इस कार्यक्रम का आयोजन तो जरूर किया गया था, लेकिन इस कार्यक्रम में दलितों को बुलाया गया था, उन्हें बेवकूफ बनाया गया था। सुशील मोदी कहते हैं कि भीम संसद में सरकारी मशीनरी का भारी दुरुपयोग कर भीड़ जुटाने की कोशिश की गई है। दलित बस्तियों में काम करने वाले विकास मित्र, टोला सेवक, तामली मरकज के हजारों कर्मियों को प्रलोभन देकर भीड़ जुटाई गई, उन्हें राज्यकर्मी का दर्जा और वेतन वृद्धि दी जाएगी। उन्होंने कहा कि देश के सबसे बड़े तादाद में जो दलित समुदाय है, उस समुदाय को बेवकूफ बनाने की कोशिश मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने की है। सुशील मोदी ये भी कहते नजर आए कि पूरे देश में दलितों के सबसे बड़े नेता रामविलास पासवान हैं, लेकिन उनका मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने अपमान किया है। साथ ही साथ जीतन राम मांझी का भी हाल ही में अपमान किया। विधानसभा में तू तड़ाक करते मुख्यमंत्री नीतीश कुमार करते ये नजर आए हैं, लेकिन क्या दलित समुदाय इन तमाम वाक्यों को भूल जाएगा? क्या दलित समुदाय अपने अपमान को भूल जाएगा? ये तमाम बातें सुशील मोदी ने कही है। साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा है कि शराबबंदी के कारण बिहार का पासी समाज भुखमरी की स्थिति में है।
मुसहर समाज के सबसे ज़्यादा लोग जेलों में बंद हैं। पचहत्तर साल तक कांग्रेस, राजद, जेडीयू की सरकार के बावजूद यदि 43 प्रतिशत दलित परिवार की आमदनी 6000 से कम है, नब्बे प्रतिशत लोग दसवीं से कम शिक्षित हैं, पचहत्तर प्रतिशत परिवारों को पक्का मकान नहीं मिला है, तो इसके लिए नीतीश, लालू, सोनिया जिम्मेदार हैं। सरकारी तंत्र के भरोसे भीड़ जुटा सकती है, परंतु वोट नहीं मिल सकता। ये तमाम बातें Sushil Modi ने कही है। Sushil Modi ने ये भी कहा कि मुख्यमंत्री Nitish Kumar जहां एक तरफ दलितों का समुदाय बुलाते हैं, दलित को बुलाते हैं, वहीं दूसरी तरफ दलितों के बड़े-बड़े नेताओं को अपमानित करते भी मुख्यमंत्री Nitish Kumar नजर आए हैं। बाकी इस बारे में अगर कोई और भी अपडेट निकलकर सामने आता है तो हम आपको जरूर बताएंगे। बिहार और झारखंड की तमाम खबरों के लिए आप फर्स्ट बिहार देखते रहें। धन्यवाद।
क्या आप अब भी माता पिता बनने का इंतजार कर रहे हैं? ओएसिस फर्टिलिटी ने लगभग नब्बे हजार जोड़ों के जीवन में खुशियां भर दी हैं। आज ही eight nine two nine seven double five one zero one पर कॉल करें। ओएसिस फर्टिलिटी के कम लागत वाले आईवीएफ उपचार की सहायता से अपना सपना पूरा करें और सभी को खुशखबरी दें।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है मतलब? ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने business के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.